हाई गाईज वालकाम बैक टो मैं आनादार नियो वीडियोज कैसे हो आप सब आई होप कि आप सब बहुत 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 ही अच्छे हो आज की वीडियो में स्पेशाली में एक मॉस्ट्रेजर के रिव्यू से शेयर करने वाली हूँ टैने हैं यहां? यहां स्पेशाल को आरे खाल फ्याँ होता है तो हमें मॉस्ट्रेजर यूज करना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप मॉस्ट्रेजर यूज करोगे नो तो आपको बार बार अच्छा भी नहीं लगता कि बार बार हम बस मॉस्ट्राइजर यूज़ करें करें तो आप लॉंग टाइम के लिए एक मॉस्ट्राइजर अपलाई करो दाकि 6-7 गंटे आपको चल जाए तो यह से वाला मॉस्ट्राइजर का रिवीव आज है एक प्लास्टिक कंटेनर में है इससे मैंने आफलेंज से पर्चिस किया है आप इसको ऑनलाज से भी पर्चिस कर सकते हो प्राइस रेट इसका सेमी रहता है अल्मूस्ट यहाँ पर इसका प्राइस मेंशन कियागा है 240 इसका जो सेल्फ लाइफ है 24 मांथ इसका सेल्फ ला मॉस्टुराइजर और नरिश रखते हैं इस नॉन स्टिकी है यूज करने के बाद बिल्कुल भी स्टिकी जैसे फिल नहीं होता है एकदम फ्लोलेस है लाइट ट्वेट है और स्कीन में कुईकली एब्जॉब भी हो जाते है मेकप से पहले अगर आप इस मॉस्टुराइजर को एप्लाई करते हो तो मेकप बहुत फ्लोलेस लगता है और खराब भी नहीं होता है इसका जो कंसिटेंसे आप देख सकते हो एकदम क्रीमी पॉर्म में है इसकीन पर बहुत ही जल्दी एब्जॉब भी हो जाते है और बहुत देड तक लॉग लास्टिं स्कीन को मॉस्टुराजर और हाइडरिट रखते है इसी वज़े से मुझे इस मॉस्टुराजर बहुत ज़़ादा पसंद है अगर आपने भी इस मॉस्टुराजर को यूज किया है तो आपका जो ऑपिन्यन है मेरे साथ शेयर कर सकते हो और इस जो मॉस्टुराजर है मैं इसे उइंटर सिसन के लिए प्रिप्यर करती हूँ कि मेरी स्कीन हमेशा मॉस्टुराजर रहे इसी वज़े से इंटर सीजन में आपको हमेशा कोई भी मॉस्ट्राइजर जरूर एपलाई करने चाहिए चाहिए इसी ब्रेंड की मॉस्ट्राइजर यूज करो या फिर कोई भी अच्छी ब्रेंड की एक मॉस्ट्राइजर लेकिन मॉस्ट्राइजर जरूर यूज कीजिएगा अगर आपको आज की वीडियो से थोड़ी सी भी हल्प मिली है make sure वीडियो को जरू लाइक कीजिए का एक उसकी लाइक आपकी एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है और हमारी इस फैनल के लिए भी काफे ज़्याद अच्छी है बहुत ज़गियो के लिए ज़िया श्रतार शवके लाइक कीजिए मिलती है